नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 9 फरवरी, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद पर कर में मिलेगी छूट। Bihar लघु उद्यमी योजना में 20 फरवरी तक करें अप्लाई। बागवानी महोत्सव में मिलेगा बम्पर पुरस्कार। देश में बिजली उपभोक्ता के मामले में दूसरे नंबर पर पहुंचा Bihar. KK Pathak ने शिक्षकों की पोस्टिंग को लेकर बनाया नया प्लान। तेज पछुआ हवा के कारण बढ़ी कपकपी। नेशनल स्कूल चेस चैंपियनशिप के विजेता खिलाड़ी जाएंगे थाईलैंड। धोनी ने अपने बैट पर दोस्त की दुकान का लगाया स्टिकर। अब बढ़ते हैं Bihar के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। भारतीय सेना में Agniveer के लिए निकली भर्ती। वैसे उम्मीदवार जो भारतीय सेना में Agniveer के तौर पर शामिल होना चाहते हैं उनके लिए सुनहरा अवसर है। दरअसल भारतीय वायु सेना द्वारा Agniveer, GD technical clerk, store keeper और ट्रेड्समैन के रिक्त पदों पर भर्ती निकाली गई है। आवेदन प्रक्रिया 8 फरवरी से शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 21 मार्च 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website join Indian army dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती के तहत अलग अलग पदों के लिए अलग अलग शैक्षणिक योग्यताएं निर्धारित की गई हैं, जिसमें 8वीं पास, 10वीं पास और संबंधित विषय में 12वीं पास या आईटीआई उम्मीदवार भी आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवारों की आयु सीमा साढ़े सत्रह वर्ष से लेकर 21 वर्ष के बीच होनी चाहिए। हालांकि इससे संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसके नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद पर कर में मिलेगी छूट। Bihar में इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद पर कर में छूट मिलेगी। इसकी शुरुआत हो चुकी है। इलेक्ट्रिक वाहन को खरीदने पर रजिस्ट्रेशन के समय डीलर पॉइंट पर वाहन के कर में 50 से 70% तक की छूट मिलती है। इसके लिए एनआईसी के पोर्टल पर छूट संबंधी सॉफ्टवेयर को लाइव कर दिया गया है। मालूम हो कि इलेक्ट्रिक वाहन नीति के तहत दो पहिया, तीन पहिया, चार पहिया और हल्के भारी वाहनों पर छूट की व्यवस्था की गई है। साल 2028 तक क्रय और निबंधन वाले वाहनों में 15% इलेक्ट्रिक वाहन हो, इसके लिए सरकार ने वाहन की खरीद पर कर में छूट देने का फैसला किया है। सरकार इलेक्ट्रिक वाहनों को प्रोत्साहित कर रही है। आपको बता दें कि दो पहिया और चार पहिया वाहनों में 75% तक की छूट मिलेगी। तीन पहिया इलेक्ट्रिक वाहनों पर 50% तक की छूट मिलेगी। Bihar पैटर्न में आज हम बात करेंगे Harsu Brahma Dham के बारे में। Harsu Brahma Dham kaimur जिले में स्थित एक प्रमुख धार्मिक स्थल है। यह एक पुरातन मंदिर है। यह मंदिर kaimur जिले में चैनपुर में स्थित है। यह मंदिर प्राचीन है। यहाँ पर Harsu ब्रह्म बाबा जी की समाधि स्थल देखने को मिलती है। इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इस मंदिर में जो भी भूत प्रेत से पीड़ित लोग रहते हैं वे इस मंदिर में आकर प्रार्थना कर सकते हैं तो भूत प्रेत से छुटकारा मिलता है। यहाँ पर भारत के कोने कोने से लोग आते हैं। आप यहाँ पर घूमने के लिए आ सकते हैं। यहाँ पर आपको माँ दुर्गा का मंदिर, हनुमान मंदिर, गणेश मंदिर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर निसंतान दंपति भी अपनी काफी संख्या में आते हैं। कहा जाता है कि यहाँ पर जो भी व्यक्ति सच्चे मन से प्रार्थना करता है और मनोकामना मांगता है उसकी मनोकामनाएं जरूर पूरी होती हैं।
Bihar लघु उद्यमी योजना में 20 फरवरी तक करें अप्लाई। Bihar लघु उद्यमी योजना में आवेदन जारी है। इसमें 20 फरवरी तक अप्लाई किया जा सकता है। मालूम हो कि इसके तहत स्वरोजगार के लिए दो लाख रुपए तक की मदद की जाती है। वेबसाइट Udyami dot Bihar dot G O V dot in पर विजिट करके इसमें आसानी से अप्लाई किया जा सकता है। 18 से 50 साल की आयु सीमा के लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। आयु के सत्यापन के लिए मैट्रिक सर्टिफिकेट या जन्म प्रमाण पत्र या पैन कार्ड या आधार कार्ड की सहायता ली जा सकती है। वहीं आधार कार्ड, आवासीय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, मासिक पारिवारिक आय का प्रमाण पत्र, बैंक स्टेटमेंट, हस्ताक्षर के फोटो, दिव्यांगता प्रमाण पत्र की सहायता से आवेदन किया जा सकता है। प्रत्येक परिवार में से एक व्यक्ति को लाभ मिलेगा और तीन किस्तों में राशि का भुगतान किया जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह दो एक चार नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। Bihar के कोर्ट में अब ऑनलाइन होगी सुनवाई। Bihar में भी अब जल्दी जमीन से जुड़े मामले में पेशी की तारीख पर कोर्ट जाने की झंझट खत्म हो जाएगी। सीओ और डीसीएलआर से जुड़े मामले में कोर्ट में ऑनलाइन सुनवाई की व्यवस्था शुरू की जाएगी। संभावना जताई जा रही है कि इस साल मार्च के महीने से ये नई शुरुआत होगी। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग इसकी तैयारियों में जुटा हुआ है। इसके बाद अब जमीन से जुड़े मामले में डीसीएलआर व सीओ कोर्ट में निर्धारित तारीख पर भेजे लिंक के माध्यम से पेशी संभव हो जाएगी। ऑनलाइन माध्यम से कोर्ट की कार्यवाही का हिस्सा बनना संभव हो जाएगा। इसके लिए व्यक्ति को आवेदन के समय ही विवरण के साथ अपना मोबाइल नंबर भी देना होगा। इसके बाद वर्चुअल तरीके से अपना पक्ष रखा रख पाएंगे। साथ ही अब कहा जा रहा है कि ऐसे मामलों को अब निपटाने में तेजी आएगी। Bihar में कई ट्रेनों की रफ्तार में होगा इजाफा। Bihar में patna से खुलने वाली लंबी दूरी की ट्रेनों की रफ्तार में इजाफा होगा। फिलहाल मेल और एक्सप्रेस ट्रेनों में दशकों पुराना लोहे से बना आईएफएफ कोच 110 किलोमीटर की गति से चलने के लिए बनाया गया है। अब रेलवे वंदे भारत की तर्ज पर ट्रेनों के कोच में बदलाव करेगा। इसके कोच अधिकतम 160 व 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलते हैं। पूर्व मध्य रेलवे की 250 से ज्यादा ट्रेन के पुराने कोच आईसीएफ को बदला जाएगा। फिलहाल लोहे से बनने की वजह से इसका वजन ज्यादा होता है। इसमें एयर ब्रेक भी होता है, जबकि वंदे भारत के कोच स्टेनलेस स्टील से बने होते हैं। यही कारण है कि ये हल्के और मजबूत होते हैं। इसे यात्रियों की सुविधा को देखते हुए बनाया गया है। बागवानी महोत्सव में मिलेगा बम्पर पुरस्कार। Patna में गांधी मैदान में 16 से 18 फरवरी के लिए बागवानी महोत्सव प्रतियोगिता का आयोजन हो रहा है। इसमें पूरे राज्य के किसान हिस्सा लेंगे और अपने उत्पादों की प्रदर्शनी लगाएंगे। भाग लेने के लिए horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर अप्लाई करना होगा। किसानों को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए 13 फरवरी तक आवेदन का समय दिया गया है। इसमें दस हजार तक का इनाम जीता जा सकता है। जानकारी के अनुसार इसमें हर जिले से 75% उत्पादकों की प्रदर्शनी लगाई जाएगी। यहाँ अचार, फसल, जैम, जेली आदि की प्रदर्शनी लगेगी। राज्य स्तर पर 5000, द्वितीय स्तर पर 4000 और तीसरे स्तर पर 3000 का इनाम मिलेगा। इसके अलावा 10,000 का विशिष्ट पुरस्कार भी दिया जाएगा।
खबरें सही है या झूठी, इसे जानने के लिए पीआईबी ने शेयर किया ये कॉन्टैक्ट नंबर। इंटरनेट के इस जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल होती रहती हैं, लेकिन कई बार तो कई तरह की योजनाएं बताकर या किसी फोटो और वीडियो को शेयर करके यह दावा किया जाता है कि यह भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही कोई योजना है या किसी तरह की कोई जानकारी है, लेकिन कई बार तो ऐसे दावे फर्जी होते हैं और आप इस झांसे में आ जाते हैं। ऐसे में आपके पास जब कोई भी इस तरह की खबर या कोई तस्वीर या कोई वीडियो या फिर भारत सरकार से संबंधित कोई भी खबर सामने आए जिसे देखकर आपको समझ नहीं आ रहा और आप उलझन में है कि ये सच है या फर्जी, तो ऐसी चीजों के सत्यापन के लिए आप पीआईबी फैक्ट चेक पर भी सत्यापन करवा सकते हैं। पीआईबी ने इसके लिए एक नंबर और ईमेल आईडी भी शेयर किया है। ऐसी खबरों को वेरीफाई करने के लिए आप आठ सात नौ नौ सात एक एक दो पाँच नौ या email ID social media at the rate P I B dot G O V dot in पर जाकर संपर्क कर सकते हैं। देश में बिजली उपभोक्ता के मामले में दूसरे नंबर पर पहुंचा Bihar. Bihar में बिजली उपभोक्ता की संख्या में इजाफा हुआ है। राज्य में 11 साल पहले 38 लाख बिजली उपभोक्ता थे, वहीं अब यह बढ़कर एक करोड़ नब्बे लाख हो चुके हैं। इस वजह से कहा जा रहा है कि Bihar तेजी से बढ़ने वाले उपभोक्ता के मामले में दूसरे नंबर पर है। मालूम हो कि यहाँ हर साल बिजली की मांग में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। यही वजह है कि बिजली कंपनियों ने चार साल में अपना नुकसान ग्यारह फीसदी तक कम कर लिया है। यहाँ बिजली की खपत में भी बढ़ोतरी हुई है। वहीं पिछले तिमाही में Bihar तीसरे पायदान पर था। असम और झारखंड पहले और दूसरे स्थान पर थे। बताया जाता है कि दक्षिण Bihar में औद्योगिक कनेक्शन ज्यादा है। उत्तर Bihar में ये छह फीसदी और दक्षिण Bihar में सात दशमलव सात फीसदी है। KK Pathak ने शिक्षकों की पोस्टिंग को लेकर बनाया ये नया प्लान। Bihar शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने स्कूलों में शिक्षकों की पोस्टिंग को लेकर नया प्लान बनाया है। राज्य में नए उत्क्रमित विद्यालयों में शिक्षकों को तैनात किया जाएगा। वहीं सभी विषयों में शिक्षक बहाल होंगे। बच्चों के नामांकन को लेकर यह फैसला लिया गया है। वहीं अगर शिक्षकों की बहाली के बाद भी बच्चों का एडमिशन नहीं होगा तो ऐसे स्कूलों को बंद कर दिया जाएगा। इसको लेकर सभी जिलों के डीएम को अपर मुख्य सचिव ने पत्र लिखा है। Bihar में बड़ी संख्या में शिक्षकों की बहाली हो रही है। नियोजित शिक्षकों के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन होगा। इसके अलावा बीपीएससी बड़ी संख्या में टीचरों की बहाली लेने वाला है। बीपीएससी शिक्षक भर्ती फेज तीन के बाद फेज चार की परीक्षा होगी। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे विनीत कुमार के बारे में। विनीत कुमार का जन्म आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ संतानवे को हुआ था। यह एक भारतीय फिल्म अभिनेता है। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय के दिग्गज अभिनेता हिंदी, अंग्रेजी और तेलुगु भाषा के फिल्मों और टेलीविजन में अपने काम के लिए जाने जाते हैं। उन्हें मसान, द्रोह काल, कच्चे धागे, अक्स, ये दिल, सोच और सूल जैसी फिल्मों में उनके काम के लिए जाना जाता है। उनके कार्यों में लीन कॉलिंस के साथ रिटर्न टू राजापुर, भोपाल बारिश के लिए प्रार्थना, मार्टिन सीन और मिसा बार्टन के साथ वह कई तेलुगु, तमिल और भोजपुरी फिल्मों में भी दिखाई दिए हैं। उन्हें तेलुगु फिल्म विक्रमार्कुडु में भी उनके काम के लिए आलोचनात्मक प्रशंसा मिली थी। विनीत कुमार को 2016 में 16वें भारतीय टेलीविजन अकेडमी पुरस्कार में जाना ना दिल से दूर के लिए नकारात्मक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है।
नेशनल स्कूल चेस चैंपियनशिप के विजेता खिलाड़ी जाएंगे थाईलैंड। Bihar के Patna के ज्ञान भवन में नेशनल स्कूल चेस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है। इस प्रतियोगिता के प्रथम बारह विजेता खिलाड़ियों को थाईलैंड में पंद्रह से 24 दिसंबर को होने वाले एशियन स्कूल चैंपियनशिप में सरकारी खर्च पर भाग लेने का अवसर मिलेगा। मालूम हो कि Bihar में पहली बार Bihar राज्य खेल प्राधिकरण और ऑल Bihar चेस एसोसिएशन के संयुक्त तत्वाधान में ये खेल प्रतियोगिता हो रही है। इसमें देश के विभिन्न राज्यों से Bihar के 250 सहित हजार से ज्यादा खिलाड़ी शामिल हुए हैं। अंडर सेवन, नाइन, इलेवन, थर्टीन, फिफ्टीन एवं अंडर सेवनटीन आयु वर्ग के बालक एवं बालिका के बारह श्रेणियों में हो रहे मुकाबले हो रहे हैं। हर वर्ग के विजेता खिलाड़ी को नगद पुरस्कार सहित मेडल और ट्रॉफी दिए जाएंगे। इसके साथ ही सभी प्रतिभागियों को डिजिटल सर्टिफिकेट भी दिए जाएंगे। विजेता को कुल पांच लाख रुपए से ज्यादा के नगद पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। बीपीएससी ने कृषि विभाग में बहाली के लिए परीक्षा कार्यक्रम की की घोषणा। Bihar लोक सेवा आयोग ने कृषि विभाग में बहाली के लिए परीक्षा कार्यक्रम की घोषणा कर दी है। कृषि विभाग में अलग अलग पदों पर भर्ती होने वाली है। इसके लिए अभ्यर्थी www.bpsc.bih.nic.in पर परीक्षा का पूरा कार्यक्रम देख सकते हैं। आपको बता दें कि कृषि विभाग में भर्ती के लिए एक मार्च से चार मार्च के बीच परीक्षा होगी। परीक्षा में प्रश्नों के एक से अधिक विकल्प दिए जाएंगे। दो पालियों में परीक्षा का आयोजन होगा। इसमें पहली पाली सुबह दस बजे से बारह बजे तक होगी, जबकि दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर के ढाई बजे से शाम के साढ़े चार बजे तक ली जाएगी। पहले दिन सामान्य हिंदी और सामान्य ज्ञान की परीक्षा होगी, वहीं दूसरे दिन एग्रोनॉमी का एग्जाम होगा। तीसरे दिन एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग और चौथे दिन प्लांट प्रोजेक्शन का पेपर होगा। Bihar के सरकारी स्कूलों में सहायकों और ऑफिस अटेंडेंट की होगी भर्ती। Bihar के सरकारी स्कूलों में दो हज़ार से अधिक सहायक और ऑफिस अटेंडेंट की भर्ती ली जाएगी। इसके लिए शिक्षा विभाग ने स्कूल सहायक के एक हजार बहत्तर और परिचारी के एक हजार एक सौ उनतीस पद को सृजित किए गए हैं। बताया जाता है कि इसमें पचास प्रतिशत पदों पर अनुकंपा आश्रित लोगों की नियुक्ति की जाएगी, वहीं अन्य पचास प्रतिशत पदों पर सीधी बहाली की जाएगी। इसके लिए सभी जिलों को जानकारी भेजी गई है। आपको बता दें कि प्रधानाध्यापक, शिक्षक और कर्मचारी के सेवा काल में मृत्यु होने के बाद उनके आश्रितों के लिए अनुकंपा के आधार पर 50 प्रतिशत का आरक्षण दिया जाएगा। वहीं 50 प्रतिशत पर सीधी बहाली ली जाएगी। मालूम हो कि मालूम हो कि Bihar सरकार शिक्षकों की बड़े पैमाने पर भर्ती कर रही है। तेज पछुआ हवा के कारण बढ़ी कपकपी। Bihar में बारिश की संभावनाओं के बीच पछुआ हवा के कारण कनकनी बढ़ गई है। फिलहाल पछुआ हवा से लोगों को कोई राहत मिलने की संभावना नहीं है। आने वाले एक से दो दिनों में इसकी रफ्तार तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे देखने को मिल सकती है। इससे मौसम के तापमान में भी थोड़ी बहुत गिरावट होने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के मुताबिक आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। मौसम को लेकर फिलहाल किसी प्रकार की चेतावनी मौसम विभाग द्वारा नहीं दी गई है। प्रदेश में मौसम का अधिकतम तापमान बाईस से चौबीस डिग्री रहने का अनुमान है। वहीं न्यूनतम तापमान आठ से दस डिग्री रहने का अनुमान लगाया गया है।
Bihar के उन्नीस शहर भारत के 50 सबसे प्रदूषित शहरों में शामिल। देश के 50 सबसे प्रदूषित शहरों में Bihar के 19 शहर शामिल हैं। बेगूसराय, patna व छपरा देश के 10 सबसे प्रदूषित शहरों में है। बेगूसराय में प्रदूषण का स्तर दो सौ पैंसठ, छपरा में 212, patna में 212 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर है। सीआरईए ने इस आंकड़े में ये खुलासा किया है। प्रदूषण के मामले में दिल्ली का देश में पहला स्थान है, वहीं भागलपुर और सहरसा दूसरा और तीसरे स्थान पर है। राज्य का सासाराम शहर सबसे स्वच्छ हवा वाले शहरों में से एक है। एक्सपर्ट एक्सपर्ट के अनुसार शहरों में बढ़ रहा प्रदूषण चिंता का विषय है। भागलपुर, सहरसा, छपरा, राजगीर के अलावा आरा, पूर्णिया, अररिया, kishanganj, samastipur और muzaffarpur की हवा खराब है। ट्रेन में सफर करने में प्लेटफॉर्म टिकट हो सकती है मददगार। ट्रेन में हर दिन कई लोग यात्रा करते हैं, लेकिन कई बार लोगों के सामने ऐसी परिस्थिति आ जाती है कि उन्हें टिकट नहीं मिल पाता। अचानक कहीं जाने का प्लान बनाने पर कई तरह की मुश्किलें सामने आ जाती हैं। रिजर्वेशन का टिकट नहीं होने पर प्लेटफॉर्म टिकट के साथ यात्रा की जा सकती है, लेकिन इसके बाद टीटीए से संपर्क करना होता है। टीटी डेस्टिनेशन तक का टिकट बनाते हैं, वह रिजर्व सीट देने के से इनकार कर सकते हैं। ऐसे में ट्रेन की यात्रा की जा सकती है, लेकिन दो सौ पचास रुपए की पेनल्टी लग सकती है। साथ ही यात्रा का किराया देना होगा। वहीं प्लेटफॉर्म टिकट नहीं होने पर इस बात को प्रमाणित नहीं किया जा सकता कि आपने कहां से ट्रेन पकड़ी थी। patna में ट्रक से भारी मात्रा में शराब बरामद। Bihar की राजधानी patna के बिहटा में पुलिस ने भारी मात्रा में अंग्रेजी शराब को बरामद किया है। यह शराब पंजाब से Bihar लाई जा रही थी। संतरे के साथ ट्रक में शराब को छिपाकर लाया गया था। मद्य निषेध विभाग ने गुप्त सूचना के आधार पर शराब को पकड़ा है और ट्रक के चालक और उपचालक को गिरफ्तार किया है। फल की आड़ में शराब की तस्करी हो रही थी। संतरे के नीचे भारी मात्रा में शराब के कार्टन को छिपाया गया था। पुलिस ने इसे पकड़ने के लिए चेकिंग अभियान चलाया था। ट्रक को पकड़कर थाने में रखा गया है। वहीं गिरफ्तार चालक से पुलिस की पूछताछ जारी है। इस पूरे मामले में पुलिस जांच में जुटी हुई है। साथ ही आगे की कार्रवाई भी की जा रही है। डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी का बयान, Bihar में बीजेपी की सरकार का होगा गठन। Bihar के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि Bihar में एक दिन भाजपा सरकार बनेगी। patna के श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में धन्यवाद संकल्प समारोह का आयोजन किया गया था। इसमें डिप्टी सीएम ने कहा कि आज पार्टी ने नीतीश कुमार के साथ गठबंधन किया है, लेकिन आगे चलकर बीजेपी की Bihar में सरकार होगी। भाजपा ने नीतीश कुमार के साथ जाने से पहले काफी सोचा है। आखिरकार आला कमान का ये फैसला है। डिप्टी सीएम ने कहा है कि बीजेपी मंडल और कमंडल दोनों अपने साथ में लेकर चलती है। हमारी पार्टी ने स्वर्ण जाति के लोगों को भी आरक्षण दिया है। वहीं लालू परिवार को लेकर सम्राट चौधरी ने कहा कि बेटी के सांसद चुनाव हारने के बाद उसे राज्यसभा भेज दिया गया। इधर उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा ने कहा कि हम लोगों को नया Bihar बनाना है।
राहुल गांधी पूर्णिया के बाद औरंगाबाद में करेंगे यात्रा। कांग्रेस नेता राहुल गांधी पूर्णिया के बाद औरंगाबाद में भारत जोड़ो न्याय यात्रा के लिए Bihar आएंगे। इसमें इससे पहले वो kishanganj, katihar, पूर्णिया, अररिया में यात्रा कर चुके हैं। बताया जाता है कि राहुल गांधी 15 फरवरी को झारखंड से होकर Bihar आएंगे। यहाँ वह औरंगाबाद के कुटुंबा में पहुंचेंगे। 15 और 16 फरवरी को राहुल गांधी की Bihar यात्रा संभावित है। वहीं सासाराम में ये रात्रि विश्राम करेंगे। इसके बाद वह उत्तर प्रदेश की सीमा में प्रवेश करेंगे। वहीं इससे पहले राहुल गांधी ने 29 जनवरी से 31 जनवरी तक सीमांचल में चार जिलों की यात्रा की थी। उन्होंने पूर्णिया में जनसभा को भी संबोधित किया था। एनडीए में रहेंगे परमानेंट, CM Nitish Kumar बोले, अब नहीं जाएंगे इधर उधर। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दो दिवसीय दौरे पर दिल्ली गए थे। यहां उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की है। साथ ही बीजेपी के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवाणी को भारत रत्न मिलने पर बधाई दी है। इसके बाद वह patna लौट गए। यहाँ लौटने के बाद सीएम ने कहा है कि आप लोग चिंता मत कीजिए, अब सब कुछ ठीक है, हम कहीं और नहीं जाने वाले हैं। हमारे सभी लोगों से बातचीत हो गई है। प्रधानमंत्री मोदी से भी मुलाकात हो गई है, उनकी पार्टी के लोगों से भी मुलाकात हो गई है। हम पहले जहां थे अब सब दिन वहीं रहेंगे। कुछ दिन के लिए इधर उधर हुए थे, लेकिन अब परमानेंट भाजपा के साथ रहेंगे। सभी लोगों से बहुत अच्छी बात हुई है। एआईएमआईएम सुप्रीमो असदुद्दीन ओवैसी का kishanganj में होगा दो दिवसीय दौरा। एआईएमआईएम सुप्रीमो असदुद्दीन ओवैसी का kishanganj में दो दिवसीय दौरा है। यहां वे 16 और 17 फरवरी को पहुंचेंगे। इस दौरान वे कई जनसभा को संबोधित करेंगे। असदुद्दीन ओवैसी के आगामी कार्यक्रम को लेकर एआईएमआईएम पार्टी के नेता और कार्यकर्ताओं में काफी उत्साह है। ओवैसी सीमांचल के इलाके में पार्टी की गढ़ को मजबूती देने के लिए पहुंच रहे हैं। प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान ने पार्टी सुप्रीमो के दौरे से संबंधित जानकारी दी है। ओवैसी के दौरे को लेकर पार्टी के नेताओं ने अभी से ही अपनी तैयारी शुरू कर दी है। प्रदेश अध्यक्ष पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं के साथ मीटिंग की है। कहा जा रहा है कि ओवैसी की मौजूदगी में कई नेता एआईएमआईएम को ज्वाइन कर सकते हैं। इससे इस इलाके में पार्टी को और मजबूती मिलेगी। मालूम हो कि पिछले लोकसभा चुनाव में kishanganj में ओवैसी की पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन किया था। धोनी ने अपने बैट पर दोस्त की दुकान का लगाया स्टिकर। चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान एम एस धोनी आईपीएल 2024 की तैयारी में जुटे हैं। वह रांची में प्रैक्टिस कर रहे हैं। ट्रेनिंग के दौरान एम एस धोनी एक बैट का प्रयोग करते दिखे। हर कोई इसकी चर्चा कर रहा, क्योंकि उन्होंने इसमें अपने बचपन के दोस्त की दुकान की तस्वीर के स्टिकर लगाए हैं। सोशल मीडिया पर यह तस्वीर तेजी से वायरल भी हो रही। मालूम हो कि धोनी ने पिछले साल भी बैट पर स्टिकर के जरिए पूर्व स्पॉन्सर को धन्यवाद दिया था। आपको बता दें कि एम एस धोनी ने कई बार इस बात की चर्चा की है कि बचपन में उन्हें काफी लोगों ने समर्थन किया था। उन लोगों का प्यार आज भी इनके साथ है। एम एस धोनी के दोस्तों के साथ उनका लगाव आज भी बरकरार है।
कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष 1931 में भारत में पहली बार किसी व्यक्ति के सम्मान में चित्र समेत डाक टिकट जारी किया गया था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में स्वतंत्र भारत में पहली जनगणना करने के लिए सूची बनाने का कार्य शुरू किया गया था। आज के दिन वर्ष 2009 में भारत सर्वोच्च न्यायालय ने ताज और उसके आसपास अवैध निर्माण पर यूपी सरकार को नोटिस जारी किया था। आज के दिन वर्ष 2010 में भारत सरकार ने बीटी बैंगन की व्यावसायिक खेतों पर अनिश्चित काल के लिए रोक लगा लगा दी थी। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में भारतीय ग्रैंड मास्टर खिलाड़ी परिमार्जन नेगी का जन्म हुआ था। अब पानी के अंदर भी आईफोन यूजर चला सकेंगे फोन। कैसा होगा अगर आपका मोबाइल फोन पानी में भी काम करे? सुनकर थोड़ी हैरानी होगी, लेकिन ये सच है। दरअसल एप्पल आईफोन यूजर अब पानी में भी अपने फोन को चला सकेंगे। इसके लिए एप्पल कंपनी एक खास फीचर लेकर आने वाली है। इसके लिए एप्पल कंपनी एक खास फीचर आने वाले हैंडसेट मॉडल में लाने की सोच रही, जहां आपको आपके फोन में इस नए फीचर के तहत अंडर वाटर मोड भी दिया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका में एक नया पेटेंट एप्पल द्वारा फाइल किया गया है। इस पेटेंट को लेकर जानकारी सामने आई है कि इस खास फीचर के साथ आईफोन को पानी में भी चलाने की सुविधा दी जाएगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, महिला जननांग विकृति यानी एफजीएम 2024 के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय शून्य असहिष्णुता दिवस की थीम क्या है? ऑप्शन ए है उसकी आवाज उसका भविष्य, ऑप्शन बी है उसकी आवाज उसका हक, ऑप्शन सी है उसका भविष्य उसका हक, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है उसकी आवाज उसका भविष्य। ओडिशा की भुवनेश्वर में बारह मुंडा आईएसबीटी का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? ऑप्शन ए है सुभाष चंद्र बोस, ऑप्शन बी है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी है राजेंद्र प्रसाद, ऑप्शन डी है बी आर आम्बेडकर। इसका सही उत्तर है बी आर आम्बेडकर। भारत के सबसे बड़े थिएटर फेस्टिवल भारत रंग महोत्सव का कहां पे उद्घाटन हुआ है? ऑप्शन ए है यूपी के प्रयागराज में, ऑप्शन बी है Bihar के गया में, ऑप्शन सी है गुजरात के कच्छ में, ऑप्शन डी है यूपी के अयोध्या में। इसका सही उत्तर है गुजरात के कच्छ में। महानंदा नदी Bihar में किस स्थान पर गंगा में मिलती है? ऑप्शन ए मनिहारी से थोड़ा पूरब, ऑप्शन बी है मनिहारी से थोड़ा पश्चिम, ऑप्शन सी है मोतिहारी के पास, ऑप्शन डी है भागलपुर के पास। इसका सही उत्तर है मनिहारी से थोड़ा पूरब। कमला की सहायक नदी निम्न में से कौन है? ऑप्शन ए है सोनी, ऑप्शन बी है ढोरी, ऑप्शन सी है बलान, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी।
इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रंजीत मिश्रा, मोहम्मद साकिर हुसैन, मंटू कुमार, राजकिशोर महतो, विकास दास, प्रहलाद महतो, अतीक खान, उजाला सिंह, रामनवमी मांझी, गोनर शर्मा, सादुल्ला पालवी, संघर्ष कुमार, पंकज कुमार दास, राजीव कुमार, कुलदीप कुमार, छोटू राजा, हरिवंश यादव, सिकंदर पंडित, धीरज कुमार शाह। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, CM Nitish Kumar के परमानेंट एनडीए में रहने के बयान पर आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।